यह तो ज्ञात ही है कि पूर्व पीसीसी प्रमुख और पूर्व मंत्री पोनाला लक्ष्मण ने बीसी को न्याय नहीं मिलने के कारण कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। पोनाला ने अपना इस्तीफा खड़गे को भेजा है।
हाल ही में मंत्री केटीआर आज पोनाला के घर गए और बीआरएस को वरिष्ठ नेता पोनाला की सेवाओं का उपयोग करने के लिए सचेत किया गया। उसी के एक हिस्से के रूप में मंत्री केटीआर का पोनाला के घर जाना चर्चा का विषय बन गया है। क्या बैठक के बाद पोनाला बीआरएस में शामिल होंगे? अगर वह शामिल होते हैं तो क्या बीआरएस पार्टी उन्हें चुनाव लड़ने का मौका देगी या फिर नामांकन बराबरी पर होगा या नहीं? यह राजनीतिक गलियारों में हॉट टॉपिक बन गया है। रेवंत रेड्डी ने पार्टी बदलने वाले पोनाला पर जमकर निशाना साधा है। वे इस बात से नाराज थे कि पदों का आनंद लेने के बाद उन्होंने इस तरह पार्टी छोड़ दी।
ग्रुप टू के उम्मीदवार प्रवलिका की आत्महत्या पर सांसद कोमटिरेड्डी वेंकट रेड्डी ने प्रतिक्रिया दी। आज एक वीडियो जारी किया गया है, बेरोजगार लोग आत्महत्या मत करिए, जीवित रहकर हम सब कुछ हासिल करेंगे। दो महीने में कांग्रेस की सरकार आ रही है, फिर हम सबके साथ न्याय करेंगे।
कांग्रेस सरकार में हम बेरोजगारों की समस्या को दूर करेंगे, कृपया आत्महत्या मत करो। यूँ आत्महत्या करके अपने माता पिता को दुखी मत करो। प्रवलिका की आत्महत्या चौंकाने वाली थी। ये सब सरकार द्वारा की जा रही हत्या है। ईश्वर से प्रार्थना है कि उनकी आत्मा को शांति प्रदान करे। प्रवलिका के परिवार को न्याय मिलना चाहिए। करोड़ों रुपए की अनुग्रह राशि घोषित की जानी चाहिए। सरकार ऐसे व्यवहार कर रही है मानो बेरोजगार नौकरी के लिए मर रहे हैं। यह शर्म की बात है कि दस साल में एक भी ग्रुप टेस्ट नहीं हो सका। युवा नौकरियों की तलाश में पागलों की तरह घूम रहे हैं और अपने परिवार से दूर जा रहे हैं। बेरोजगारी दर से यह सरकार धूल जाएगी। दो महीने से बेरोजगार लोग धैर्य रखें। अगली कांग्रेस सरकार सबसे पारदर्शी तरीके से सभी नौकरियां प्रदान करेगी। कांग्रेस पार्टी के स्टार प्रचारक सांसद कोमटिरेड्डी ने अनुरोध किया।
पूर्व मंत्री तुम्मला नागेश्वर राव ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी से मुलाकात की। मालूम हो कि तुम्मला हाल ही में कांग्रेस में शामिल हुए हैं। उनके पास दिल्ली से फोन आया।
केसी वेणुगोपाल के बुलावे पर वह दिल्ली पहुंचे और राहुल गांधी से मुलाकात की। पार्टी में शामिल होने के बाद किसी युवा नेता से मिलने का यह पहला मौका है। जिस दिन वे पार्टी में शामिल हुए उस दिन भी राहुल गांधी समय नहीं दे पाए। इसके साथ ही प्रशासन ने तुम्मला को बुलाया। राहुल गांधी और तुम्मला नागेश्वर राव के बीच करीब आधे घंटे तक मुलाकात हुई। ऐसा लगता है कि राज्य की राजनीति, Telangana में आगामी चुनाव अपनाई जाने वाली रणनीति और अन्य मुद्दों पर चर्चा हुई। साथ ही ऐसा लगता है कि Telangana भर के कई जिलों की राजनीतिक स्थिति पर भी चर्चा की गई।
हैदराबाद के अशोकनगर स्थित एक निजी हॉस्टल में प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के दौरान प्रवलिका ने आत्महत्या कर ली। वारंगल जिले के दुगोंडी मंडल की रहने वाली उनकी मौत से राज्य में हड़कंप मच गया। राजनेता इस पर प्रतिक्रिया दे रहे हैं और सरकार की आलोचना कर रहे हैं।
हाल ही में bjp के राष्ट्रीय महासचिव बंडी संजय ने प्रवलिका की आत्महत्या पर प्रतिक्रिया दी। प्रवलिका की आत्महत्या के विरोध में सड़क पर उतरे छात्रों पर पुलिस द्वारा लाठीचार्ज की निंदा की गई। उन्होंने प्रवलिका की आत्महत्या के लिए सरकार को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने उसके परिवार के लिए न्याय की मांग की। छात्रों के समर्थन में सड़क पर उतरे भाजपा नेताओं पर हमला करने को लेकर बंडी संजय पुलिस पर गुस्सा हो गए। बंडी संजय ने छात्रों से अपील की कि वे आत्महत्या न करें और अपने आंदोलन से पीछे न हटे। अराजकता के शासन में एक और बच्ची की अपनी जान लेते देखना हृदय विदारक है, लेकिन बेरोजगार युवाओं कोई आत्महत्या न करे। आपके साहस, आशा, महत्वाकांक्षा, उत्कट उत्साह से ही पता चला है कि Telangana का सपना साकार हुआ।
कंपनी प्रबंधन ने आरटीसी कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति की उम्र 60 से बढ़ाकर इकसठ साल करने का प्रस्ताव दिया है। राज्य सरकार के कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति की आयु इकसठ वर्ष है।
आरटीसी कर्मचारियों को सरकारी सेवा में विलय करने के विधेयक को विधानसभा और राज्यपाल से पहले ही मंजूरी मिल चुकी है। ऐसे में राज्य सरकार ने उनकी आयु सीमा में बढ़ोतरी प्रतिक्रिया दी है। सरकारी सेवा में संविलियन की प्रक्रिया और कर्मचारियों के कैडर को अंतिम रूप देने के लिए वित्त विभाग के विशेष सचिव रामकृष्ण राव की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है। इस महीने की 11 तारीख को परिवहन विभाग के विशेष सचिव ने आरटीसी एमडी को पत्र लिखकर आयु सीमा बढ़ाने का प्रस्ताव समिति को सौंपने को कहा है।
टीजेएस प्रमुख कोदंडराम ने कहा कि सरकार लोगों से विरोध करने का अधिकार भी छीन लेगी। सड़क बंद के मद्देनजर कोदंडराम को पुलिस ने उनके घर से गिरफ्तार कर लिया।
इस मौके पर उन्होंने मांग की कि लगातार परीक्षाओं में फेल होने वाले टीएसपीएससी बोर्ड को खत्म किया जाए, कमेटी के सदस्यों को हटाया जाए और नया बोर्ड बनाया जाए। उन्होंने कहा कि डीएससी पदों की संख्या में बढ़ाई जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि परीक्षाएं रद्द होने से कई बेरोजगार छात्रों को नुकसान हुआ है और मांग की है कि उन सभी को मुआवजा दिया जाना चाहिए।
वाईएसआरटीपी अध्यक्ष वाईएस शर्मिला ने एक बार फिर Telangana के मंत्री केटीआर की आलोचना की। अगर नौकरी न मिलने पर प्रवलिका जैसी लड़की खुद को फांसी लगा लेती है और जबरदस्ती मौत को अंजाम देती है तो ऐसे में केटीआर कैसे कह सकते कि केसीआर को देखकर वोट दीजिए, उन्होंने पूछा।
क्या आप जानते हैं कि जब शहर जाकर बच्चा नौकरी पाने के लिए परेशान होता है तो माता पिता का दिल कितना टूट जाता है? उन्होंने गुस्से में कहा। उन्होंने आरोप लगाया कि प्रवलिका की आत्महत्या नहीं बल्कि आपकी बीआरएस सरकार द्वारा की गई हत्या है। शर्मिला ने कहा कि प्रवलिका इस शासन की शिकार हुई है जो उसे नौकरी नहीं दे सके। जो शासक तमाम शक्तियों के बावजूद बेरोजगारों के लिए कुछ नहीं कर पाते वे क्रूर शासक कहे जाने चाहिए। नौकरियों की समय पर अधिसूचना नहीं दी जा सकी, एक भी परीक्षा ठीक से आयोजित नहीं की जा सकी। आपको दोबारा क्यों चुना जाना चाहिए? क्योंकि आपने टीएसपीएससी के पेपर सामान की तरह बेचे, हम आपको वोट क्यों दे? उन्होंने पूछा। उन्होंने कहा, पेपर लीक, परीक्षा स्थगन मामले, अदालतें, आपके शासन में बेरोजगारों की यही दुर्दशा है। उन्होंने कहा कि वे जब से सीएम बने हैं तब से ही बेरोजगारों के जीवन से खेल रहे हैं। उन्होंने कहा कि आप और आपकी सरकार उन माता पिता का दुख नहीं समझ सकते जिनके बच्चे नौकरी न मिलने से अपनी जान गंवा रहे हैं।
उस्मानिया यूनिवर्सिटी में तनावपूर्ण माहौल है। ओयू के छात्रों ने प्रवलिका के समर्थन में अपनी एकजुटता व्यक्त की, जिनकी ग्रुप टू परीक्षा स्थगित होने से परेशान होकर मृत्यु हो गई।
सरकारें बेरोजगारों की जिंदगी से खिलवाड़ कर रही है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी आर्ट्स कॉलेज में बड़ी संख्या में छात्रों ने विरोध प्रदर्शन किया। उन्होंने नारे लगाते हुए कहा, फिर धोखा खाओगे तो चले जाओगे, जागो छात्रों।
हुजूराबाद विधायक इटेला राजेंद्र ने कहा है कि वो वरिष्ठ भाजपा नेता और सांसद डॉक्टर लक्ष्मण पर पुलिस हमले की कड़ी निंदा करते। मुख्यमंत्री केसीआर ने कहा कि ग्रुप टू की परीक्षा रद्द होने की वजह से प्रवलिका ने आत्महत्या की।
उन्होंने चेतावनी दी है कि बेरोजगारों की बददुआ ले रहे केसीआर को इसकी कीमत चुकानी होगी। उन्होंने कहा कि छात्रों को नैतिक स्थिरता देना भाजपा की जिम्मेदारी है ताकि वे अवसादग्रस्त हो और इसके तहत उनके पास जाने वालों पर लाठीचार्ज करना उचित नहीं है। केसीआर की साजिशों में काम करी पुलिस को बाहर आने को कहा गया। उन्होंने पूछा कि आत्महत्या समस्याओं का समाधान नहीं है और पीड़ितों को पेट दर्द के साथ नहीं छोड़ा जाना चाहिए। इटेला ने कहा कि अच्छे दिन आएंगे और वे पूरी तरह से परीक्षा आयोजित करने की जिम्मेदारी लेंगे।
सीएम केसीआर कल जाएंगे तेलंगाना भवन। उम्मीदवारों को चुनाव में अपनाई जाने वाली रणनीतियों के बारे में दिशा निर्देश दिए जाएंगे और बी फॉर्म दिए जाएंगे। इस लीक के साथ ही पहले से ही कुछ पदों पर बदलाव हो चुका है। पार्टी के उम्मीदवार और नेता यह देखने के लिए उत्साहित है कि नेता कौन होगा, दावेदार टिकट की आस लगाए बैठे हैं।
पांच लंबित निर्वाचन क्षेत्रों के लिए भी उम्मीदवारों की घोषणा की जाएगी। जैसे जैसे घोषणा पत्र जारी हो रहा है, इस बात में दिलचस्पी है कि कौन सी नई योजनाएं और गारंटी घोषित होगी। 21 अगस्त को बीआरएस उम्मीदवारों की घोषणा के करीब छप्पन दिन बाद केसीआर इस महीने की 15 तारीख को तेलंगाना भवन आ रहे हैं। जनता के बीच कैसे जाएं, दस साल की प्रगति कैसे बताएं, कल्याण और विकास कैसे बताएं, यह भी सुझाव दिया जाएगा। विपक्ष को कैसे बांधे रखा जाए, प्रचार में कौन सी नीतियां अपनाई जाएं, लोगों को कैसे प्रभावित किया जाए, इस पर संक्षिप्त विवरण देने का मौका है। इसके अलावा उम्मीदवारों की घोषणा के बाद से अब तक कौन प्रचार में उतर रहा है, उनका प्रदर्शन कैसा है और किन योजनाओं को आगे बढ़ाया जाए, पिछड़ों को कैसे आगे बढ़ाया जाए, इस पर चर्चा की जाएगी।
मंत्री हरीश राव ने कहा कि बतकुम्मा उत्सव तेलंगाना की संस्कृति और परंपरा का प्रतीक है। आशा है कि सभी लोग ये फूलों का त्यौहार खुशी से मनाएंगे।
बतकुमा को फूलों की पूजा और प्रकृति से प्रेम करने का महान त्यौहार कहा जाता है। इस महान त्यौहार के अवसर पर जो एंगली पूला बतकुमा से शुरू होता है और नौ दिनों तक तीरों का फूलों के साथ मनाया जाता है, उन्होंने सभी महिलाओं और युवतियों को बतकुमा उत्सव की शुभकामनाएं दी।
तेलंगाना की संस्कृति और परंपरा का प्रतीक बतकुम्मा उत्सव आज से राज्य भर में शुरू हो रहा है। एमएलसी कविता ने त्यौहार के अवसर पर सभी लड़कियों और महिलाओं को बधाई दी। बतकुम्मा उत्सव जो एंगिली पुला बतकुम्मा से शुरू होता है और तीरों का फूलों के साथ नौ दिनों तक जारी रहता है।
कविता ने कहा कि यह बतकुमा उत्सव हमारे आत्मगौरव का प्रतीक है, हमारी महिलाओं और युवतियों के साथ ही तेलंगाना के स्वाभिमान का प्रतीक भी है। इस पृष्ठभूमि में कविता ने भारत जागृति द्वारा निर्मित बतकुमा गीतों का एक एल्बम जारी किया। इस एल्बम में दस गाने हैं और यह यूट्यूब पर उपलब्ध है। खास बात यह है कि एमएलसी कविता ने एक गाने को कोरस दिया।
पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव नारा लोकेश ने आरोप लगाया है कि टीडीपी प्रमुख चंद्रबाबू की हत्या की साजिश रची जा रही है। उन्होंने कहा कि व्यवस्थाएं संभालते हुए चंद्रबाबू को रिमांड में रखने की साजिश हो रही है।
चंद्रबाबू की जान खतरे में है। असुरक्षित जेल में स्वास्थ्य बिगड़ रहा है और उनका जीवन खतरे में है। चंद्रबाबू के स्वास्थ्य पर जेल अधिकारियों का व्यवहार संदिग्ध है। चंद्रबाबू को जो भी नुकसान होगा, जगन सरकार और जेल अधिकारी उससे जिम्मेदार होंगे। लोकेश ने पूछा, आखिर चंद्रबाबू की सेहत पर यह गुटबाजी क्यों? अधिकारियों की इस बात की कोई परवाह नहीं है कि जेल में मच्छर ज़्यादा है, पीने को अच्छा पानी नहीं दिया जा रहा है, एक पंखा लगाया गया जो ठीक से घूमता तक नहीं है। चंद्रबाबू का वजन कम हो गया है, एलर्जी हो गई, डिहाइड्रेशन हो गया है, जेल का माहौल पूरी तरह से गंदा है, लोकेश ने कहा।
प्रदेश में तापमान बढ़ा हुआ है। आमतौर पर सर्दियों के दौरान जो तापमान धीरे धीरे कम होना चाहिए वह गर्मियों जैसा हो गया है। वर्तमान में दक्षिण पश्चिम मानसून समाप्त हो चुका है और उत्तर पूर्वी मानसून के प्रवेश के लिए परिस्थितियां अनुकूल है। हालांकि उत्तर पूर्वी मानसून अभी तक आया नहीं है, लेकिन इस समय के आसपास मौसम आमतौर पर ठंडा हो जाता है।
लेकिन प्रदेश में अलग ही माहौल है। दिन का तापमान बढ़ रहा है। सामान्य से तीन से लेकर पाँच डिग्री सेल्सियस अधिक तापमान दर्ज किया जा रहा है, जैसे गर्मी का मौसम ही हो। बादलों के बिना आसमान साफ रहने से तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है, जबकि वातावरण में नमी कम होने से तापमान में बढ़ोतरी हो रही है। राज्य में साउथ वेस्ट रिट्रीट की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। राज्य के अधिकांश हिस्सों में मानसून पूरी तरह विदा हो चुका है। मौसम विभाग ने खुलासा किया है कि यह शुक्रवार को नलगोंडा पहुंच गया है। उसके बाद एक सप्ताह तक पूर्वोत्तर मानसून के प्रवेश करने का अनुमान है। बताया गया है कि इस क्रम में मौसम में बदलाव होंगे और तापमान अधिक हो सकता है। मौसम विभाग ने घोषणा की कि राज्य में अगले तीन दिनों तक मौसम शुष्क रहेगा।
इजराइल में फंसे भारतीयों को वापस लाने का लक्ष्य ऑपरेशन अजय बड़ी सफलता के साथ जारी है। आज सुबह एक और फ्लाइट 235 भारतीयों को लेकर दिल्ली पहुंची। भारत सरकार ने अपने खर्च पर इन चार्टर्ड उड़ानों की व्यवस्था की है।
पहले बैच में 212 लोग सुरक्षित भारत पहुंचे। जो लोग इन फ्लाइट से भारत आना चाहते हैं उन्हें पहले अपना नाम रजिस्टर करना होगा। भारत इन उड़ानों को पहले आओ पहले पाओ के आधार पर संचालित कर रहा है ताकि केवल वे लोग ही यात्रा कर सके जिन्होंने पहले से पंजीकरण कराया है। इस बीच केंद्र ने कहा कि यह सेवा कल भी उपलब्ध रहेगी। एनआरआई ने उन्हें सुरक्षित निकालने के लिए भारत को धन्यवाद दिया। इसराइल में करीब 18,000 भारतीय हैं, उनमें से अधिकांश देखभालकर्ता और आईटी पेशेवर है। इसराइल हमास युद्ध में अब तक 1300 इजरायली मारे गए हैं और 1500 अन्य हमास आतंकवादी मारे गए हैं।
बीआरएस के कार्यकारी अध्यक्ष और मंत्री के टी रामाराव एक बार फिर सिरसिला निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ने जा रहे हैं। यहां से वे लगातार जीत हासिल करते रहे हैं, लेकिन इस बार एक लाख से ज़्यादा के बहुमत के साथ जीतने का विश्वास व्यक्त किया जा रहा है। वहीं दूसरी ओर हाल ही में ये विपक्षी दल केटीआर को हराना तो चाहते हैं, पर उनके पास उनकी कद या दमखम का कोई नेता ही नहीं है जिससे वे उनके सामने वहां से चुनावी मैदान में उतार सके। अब तक सिरसिला में बीआरएस के अलावा किसी अन्य विपक्षी दल ने अभी तक किसी उम्मीदवार की घोषणा तक नहीं की है। वही बीआरएस पूरे जोश में है और उसने सिरसिला पर विशेष ध्यान तो दिया है, साथ ही वह विपक्ष का जमानत जब्त कराने की तैयारी में है। केटीआर चुनावी रणनीति काफी समय से बना रहे हैं, साथ ही वे कई कोई कमी न छोड़ने के चलते समय समय पर प्रमुख नेताओं के साथ टेलीकॉन्फ्रेंस तक आयोजित कर रहे हैं। आइए यहाँ विषय को विस्तार।